Hello friends and welcome back to our YouTube channel Darna Maat. आज की जो हमारी हॉरर स्टोरी है वो हमें भेजी है आयुष ने। आयुष और बिमल ये दोनों कजन्स के साथ हुआ ये इंसिडेंट है। आयुष और बिमल दोनों बहुत क्लोज थे, दोनों में बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी, दोनों में सिर्फ एक साल का एज डिफरेंस था। दोनों कजन्स थे लेकिन दोनों के घर सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी पे थे। तो दोनों का बचपन में से ही बहुत अच्छी बॉन्डिंग थी। हर पार्टी में एक साथ जाना, एक साथ क्रिकेट खेलना, एक साथ फ्रेंड्स के साथ अलग अलग गेम्स खेलना, एक साथ ट्रैवल करना अलग अलग जगह पे। दोनों के फ्रेंड्स भी कॉमन थे, तो दोनों बहुत अच्छी बॉन्डिंग रखते थे। इन दोनों फ्रेंड्स जब ट्वेंटी ट्वेंटी में ये इंसिडेंट हुआ, ये लोग लॉकडाउन में थे और एक दूसरे को मिल नहीं पा रहे थे। तो जब बीच में लॉकडाउन ओपन हुआ, जब फर्स्ट जब भी लॉकडाउन ओपन हुआ तो ये लोगों ने प्लान किया कि हम लोग आ, मिलते हैं और बीयर वगैरह पीते हैं। तो इनने इनका और एक बहुत क्लोज फ्रेंड था, उसे भी फ़ोन किया, उसका नाम था अनुराग। अनुराग को फ़ोन किया कि हम बीयर पीने जा रहे हैं तो तू चलेगा हमारे साथ? तो वो भी बोलता है हाँ मैं भी आऊँगा। तो उसके लिए भी ये लोग बीयर खरीद लेते हैं। इनका दोनों का जो घर था, इन दोनों के घर की अलग अलग खेतियाँ, खेती थी, बहुत सारी खेती थी। और वो खेती से आगे गए तो एक पहाड़ टाइप स्लोप था, एक बहुत बड़ी चढ़ान थी और उससे उतरने का रास्ता था। और वो रास्ता उतरते ही एक तो पांच से छह कार खड़ी हुई थी जो बहुत सालों से बंद पड़ी हुई थी। तो ये लोग प्लान करते हैं कि उस कार में बैठ के बीयर पीएंगे क्योंकि वहां कोई आता जाता नहीं है, और पहाड़ के एरिया से नीचे उतरेंगे क्योंकि वो शॉर्टकट है, लेकिन आते समय हम लोग नॉर्मल एरिया से आ जाएंगे। तो ये लोग पहुंचते हैं, दोनों बीयर लेके पहुंचते हैं। तो बिमल और आयुष पहुंच गए थे बीयर लेके। ये फोन करते हैं अनुराग को पूछने के लिए कि वो कब तक आ रहा है। तो वो बोलता है कि मैं दस बारह मिनट में निकल रहा हूँ, मैं बस पहुंच ही रहा हूँ, तुम लोग शुरू करो। तो वो पंद्रह मिनट हो गए थे, अभी तक वो नहीं आया था। उससे वापस फोन करते हैं कि तू कब तक आ रहा है? बोला मैं निकल ही रहा हूँ, मुझे बस एक दस मिनट दो। तो ये लोग बस अपनी बात कर रहे होते हैं, उतने में उनको उनकी कार किसी ने नॉक की ऐसा आवाज आती है। तो बाहर जैसे ही देखते हैं तो उनको अनुराग दिखता है, अनुराग आ गया है। अनुराग को बोलते हैं ठीक है अंदर आके बैठ जा। वो पूछता है मैं अंदर आऊं? तो ये बोलते हैं हाँ अंदर आके बैठ जा। तो उतने में जो इनका फ्रेंड था आयु, जो फर्स्ट जो पहला कजन था वो आयुष बोलता है मैं आगे की ड्राइवर सीट में जाके बैठ जाता हूँ। तो थोड़ी एक आधा घंटा ये लोग आधा घंटा फोर्टी फाइव मिनट बातें करते हैं। तो आयुष बोलता है मैं बहुत थक गया हूँ, मैं सोने जा रहा हूँ, मैं घर निकल रहा हूँ। तो आयुष घर के लिए निकल जाता है। अब सिर्फ बिमल और अनुराग रह जाते हैं। तो अनुराग बोलता है चलो हम भी निकलते हैं।
और अनुराग इन दोनों को बोलता है बिमल को कि चल हम लोग यही रास्ते से अभी फटाफट निकलते हैं, ये पहाड़ के रास्ते से निकलते हैं। तो ये बोलता है नहीं पहाड़ के रास्ते से नहीं जाएंगे हम लोग, ये नॉर्मल वाले रास्ते से जाएंगे, मैंने अभी पिया है, दो बीयर पी है, तो मैं गिरना विरना नहीं चाहता। बोलता है, बहुत उसे इंसिस्ट करता है, बोलता नहीं हम यही रास्ते से जाते हैं, तू क्यों डर रहा है, तेरे को क्या मैं पकड़ता हूं ना तुझे। बोलता नहीं हम लोग यही रास्ते से जाते हैं। उसे क्या हुआ पता नहीं, बट समहाउ जो अनुराग था, अनुराग की बात ये लोगों ने, इसने बिमल ने नहीं मानी और बिमल नॉर्मल रास्ते से चलना शुरू किया। ये फिर भी उसे इंसिस्ट करता है कि चल चल चल। उतने में इसके खुद के खेती में से ये गुजर रहा था और उसे ऐसा लगता है कि जोर से उसे किसी ने धक्का मारा और वो जोर से गिर पड़ता है। जैसे ही बिमल जोर से गिर पड़ता है, उसे समझ में नहीं आता, आसपास देखता है कि कैसे उसे धक्का लगा इतना जोर से, वो गिर पड़ा। और वो आजू बाजू में अनुराग अनुराग को बुला रहा था हेल्प के लिए। जब भी जब वो देख रहा था अनुराग को, उसे अनुराग दिखाई नहीं देता। अनुराग दो से तीन सेकंड के अंदर गायब हो गया था। तो ये बहुत डर जाता है कि अनुराग इतना अचानक कहाँ चले गया। तो ये सोचता है कि मैंने शायद पिया है तो मैं शायद होश में नहीं हूँ या क्या है। ये भी घर चले जाता है। घर जाके देखता है तो आयुष तो पहले से सोया होता है। तो आयुष को सुबह बोलता है कि यार कल तू चले गया और थोड़ी देर में हम लोग जा रहे थे, ये मुझे बोल रहा था वो वाले रास्ते से चल, मैंने बोला यार पिया है तो मैं वो रास्ते से नहीं जाऊंगा। मैं जैसे ही अपने खेत से चलने लगा, मुझे ऐसा लगा किसी ने जोर से धक्का दिया है और अनुराग झटके में गायब हो गया, मुझे देखा नहीं। तो ये लोग बोलते चल अनुराग को पूछेंगे तू कहाँ गया था, इतना जल्दी तू कहाँ गायब हो गया, या चिढ़ गया, नाराज हो गया। अनुराग के घर जाते हैं, अनुराग अनुराग आता है बाहर, अनुराग आके इनको बोलता है सॉरी यार, मैं I am extremely sorry, मैं तुमसे माफी मांगता हूँ, मुझे माफ कर देना, मेरे को डैडी ने कल बहुत चिल्लाया कि रात को लेट लाइट लेट नाइट नहीं निकलना घर से, और इसलिए मैं निकल नहीं पाया, इसलिए तुम्हारे पास नहीं आ पाया। और ये सुन के दोनों भाई पूरी तरह से शॉक्ड हो जाते हैं, हिल जाते हैं। उन्हें यही यकीन नहीं होता कि रात में वो किसके साथ बैठ के बात कर रहे थे, किसके साथ दारू पी रहे थे। तो इसको पहली बात तो अनुराग पे यकीन नहीं होता, इनको ऐसा लगता है कि अनुराग इनको उल्लू बना रहा है, इनसे मस्ती कर रहा है। लेकिन इनकी एक मामी थी, इनकी जो एक मामी थी उसके अंदर एक देवी आती थी और उसको इंट्यूशन हुआ करते थे, कहाँ पे भी कोई नेगेटिव एनर्जी है कुछ भी है, उसमें ये एक पावर थी, सिक्स सेंस था कि वो प्रिडिक्ट करके बता देती थी। बहुत लोग उससे हेल्प लिया करते थे। तो ये दोनों अपनी मामी के पास जाते हैं और मामी को पूरी कहानी बोलते हैं कि रात में हम लोग ऐसा ऐसा पी रहे थे और ये ये इंसिडेंट हुआ। तो उनको बिठाती है, उनको पानी पिलाती है और उनको बोलती है कि कल अगर तुम उस बंदे के साथ चले गए होते तो तुम में से जो भी उसके साथ जाता तो वो जिंदा नहीं बचता।
बिमल को बोलती है कि तेरा बहुत नसीब अच्छा है कि तू बच गया। तो वो बोलता है कि मुझे ऐसा भी लगा कि किसने तू मुझे बहुत जोर से धक्का मारा। तो वो बोलती है कि तू तेरे खेत में चल रहा था और हमारे खेत में हमारी कुल देवी, देवी का वास है। इनकी एकड़ एकड़ में खेती थी और इनने वहां पे कुल देवी की बहुत सारी पूजाएं करवाते थे हर आए दिन। तो उनने बताया कि तुम्हारी कुल देवी का उस जगह पे वास है और वो कुल देवी ने ही तुम्हें धक्का मारा था उससे दूर करने के लिए, उसके एरिया से तुमको बाहर निकालने के लिए, और उसी जो पावर है वो एनर्जी के कारण तुम रात में बच गए। और उसने जैसे ही ये महसूस किया वो छलावा भाग गया। तो ये छलावा था और ये छलावा बहुत सालों से यहाँ पे बहुत लोगों को दिखा है। इनफैक्ट मामी ने ये कहानी तक बताई कि उनके जो मामा है वो एक दिन रात में बस से उतरते हैं, कहीं दूसरे गांव गए थे। जैसे ही वो बस से उतरे बस स्टॉप पे, वहां से उनका घर करीबन करीबन पांच किलोमीटर था और वो भी वही रास्ते से आ रहे थे और उनको अपनी वाइफ दिखी, उनको खुद की बीबी दिखी कि उनकी खुद की बीबी उनको आवाज ले रही है, पैर पड़ती है, उनको बोलती है मैं तुम्हारा सामान उठाती हूँ, चलो मेरे साथ। ये उनको देखते भी नहीं है, पूरा निग्लेक्ट करते हैं, बिल्कुल उसकी तरफ ध्यान नहीं देते और अपनी घर की तरफ चल पड़ते हैं। जब वो घर पे पहुंचते हैं तब उन्हें दिखाई देता है कि वो मामी तो घर पे सोई हुई है और वो छलावा था। तो ये जो छलावा है ये बहुत सालों से लोगों को तंग कर रहा है। और वो एरिया की और एक खासियत थी, वो एरिया में ऐसा माना जाता था, वो हरियाणा का एक ऐसा गांव था, ऐसा एरिया था जहां माना जाता था कि जब भी वो एरिया को क्रॉस करो, जो भी क्रॉस करो, तीन से चार पत्थर हाथ में रहो और पत्थर मारते जाओ, वो एरिया में दो से तीन पत्थर मारो। तो बहुत सारे लोग वो प्रथा को निभाते थे। कुछ सालों से वो प्रथा बहुत लोगों ने मानना बंद कर दी थी, बट वो मामी वही बताती है कि जो प्रथा फॉलो करते हैं उन्हें छलावा तंग नहीं करता। तो वो एरिया में बहुत सारे लोग जब भी क्रॉस करना आता है एरिया में, दो से तीन पत्थर फेंकते हैं और फिर वो एरिया को क्रॉस करते हैं। तो ये स्टोरी थी जो आज हमको अनुराग ने शेयर की। I hope आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई होगी। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख चुके हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thanks for watching.